दरसल, दुनिया भर के कोर्ट रूम में नजर आने वाली ये मूर्ती मिस्र की देवी माट और युनान की देवी थैमिस और डाइक से प्रेरित है. वहीं, आज के समय में जो मूर्ती अदालतों में रखी जाती है, कहते हैं कि इस लेडी जस्टिस का कॉंसेप्ट रोमन मिथको से आया है. दरसल, रोमन के लोग इनी तीन देवियों की तर्ज पर जस्टिशिया को न्याय की देवी मानते थे. इस तरह धीरे धीरे जस्टिशिया ही लेडी जस्टिस हो गई. लेडी जस्टिस की आँखों पर काली पट्टी बंधी होती है, जो समता का प्रतीक मानी जाती है. उनकी आँखों पर पट्टी इसलिए बांधी गई है, ताकि न्याय करते समय किसी के साथ भी भेदभावना हो. वहीं, न्याय की देवी ने अपने एक हाथ में तराजु पकड़ी है, जिसका कॉंसेप्ट मिस्र से आया है, क्योंकि वहां तराजु को न्याय और संतुलन का प्रतीक माना जाता है, जो दर्शाता है कि किसी के साथ न्याय करते समय दोनों पक्षों को सुना जाएगा. इसके अलावा कानून की देवी के एक हाथ में तलवार भी होती है, जो शक्ति का प्रतीक है. इसे अथोर्टी और पावर के तौर पर देखा जाता है. इसका मतल कि जो भी ने आए हुआ है